Good morning students. हम लेसन पढ़ रहे थे फर्स्ट फिफ्थ क्लास लेसन पढ़ रहे थे हम our senses, ठीक है। तो इसका आगे की हम रीडिंग करेंगे। क्या था? Mosquitoes can find you by the smell of your body. तो आपने देखा था कि हमारी जो है फाइव टाइप की जो सेंसेस होती हैं, ठीक है, सेंस ऑर्गन्स होते हैं। तो कैसे जो है आपने पढ़ा था पहले कि आंट्स जो हैं, ईगल जो हैं, डॉग जो हैं, कैसे कैसे अपने जो हैं फाइंड करते हैं सेंस ऑफ स्मेल से, कोई साइटनेस से, ठीक है। तो अब मॉस्किटो के बारे में हम पढ़ेंगे कि mosquito can find you by the smell of your body. तो मॉस्किटो जो मच्छर होते हैं वो आपको कैसे फाइंड कर लेते हैं, कैसे ढूंढ लेते हैं आपकी बॉडी की स्मेल से, ठीक है। They also find you by smell of the sole of your feet. और ये आपको कैसे फाइंड कर लेते हैं कि आपके जो सोल, सोल होता है नीचे का पैर का आपका, ठीक है, उसकी स्मेल से जो है आपको फाइंड आउट कर लेते हैं, ठीक है। और हीट ऑफ your body, और आपके शरीर की जो गर्मी है, ऊर्जा जो है, उसकी सहायता से जो है आपको ढूंढ लेते हैं मॉस्किटो, फिर आपको जो है वो वाइट करते हैं, ठीक है। Dog bark marks out their own area on the road. तो क्या डॉग्स जो होते हैं वो क्या है, उनका अपना एरिया है, ठीक है, रोड पे। तो they can make out if other another dog has come into their area by the smell of its urine. तो वो क्या फाइंड आउट कर लेते हैं कि कोई जो डॉग है उनके एरिया में आ गया है, ठीक है, तो उसको वो स्मेल कर लेते हैं with the smell of their urine. Urine जो है उसकी स्मेल से पता लगा लेते हैं कि हमारे एरिया में कोई और कुत्ता जो है आ गया है, ठीक है। तो ये सेंस जो है स्मेल, ठीक है, स्मेल की जो है सेंस जो है ये कौन सी है, sense of smell, okay. Next है most of the birds have their eyes on either side of the head. तो हेड कह रहे हैं काफ़ी जो वर्ड्स होते हैं उनकी दोनों साइड जो है हेड के दोनों साइड्स क्या होती हैं, आईज होती हैं। हमारी तो आगे की तरफ ही होती हैं आईज, लेकिन जो वर्ड्स होते हैं उनकी आगे और पीछे दोनों साइड जो है आँखें होती हैं, ठीक है। Their eyes can focus on two different things at a time. तो उनकी जो आँखें होती हैं एक ही टाइम पे दो चीज़ों पे फोकस कर सकती हैं, मतलब आगे की भी चीज़ देख सकती हैं वो और पीछे की भी चीज़ को वो फोकस कर सकती हैं। When they look straight ahead both their eyes focus on the same object. लेकिन जब वो क्या कर रहे होते हैं, स्ट्रेट अहेड लाइन में देख रहे होते हैं, लुक स्ट्रेट लाइन में देख रहे होते हैं, तो उसकी जो दोनों आँखें होती हैं वो जो हैं आगे और पीछे की जो आईज़ हैं उनकी वो सेम जो है एक ही चीज़ पे ऑब्जेक्ट पे जो है फोकस हुई होती हैं, ठीक है। You must have been birds moving their neck very often. तो आपने हमेशा बर्ड्स को देखा होगा कि वो अपनी नेक को हिलाते रहते हैं, आगे पीछे दाएँ बाएँ, देखा है ना आपने, ठीक है। Do you know why in most of the birds eyes are fixed and can not move. तो कह रहे कई ऐसे वर्ड्स हैं जिनमें आईज क्या होती हैं, फिक्स होती हैं और वो मूव नहीं कर सकती हैं, ठीक है। So birds have to turn their head to see around. तो इसलिए जो वर्ड जो है उनको क्या करना पड़ता है, अपना हेड जो है उसको दाएँ बाएँ आगे पीछे मूव करना पड़ता है टू सी the around. तो अराउंड अपने आसपास चीज़ों को देखने के लिए उनको अपने हेड को मूव करना पड़ता है, ठीक है। Some birds like eagles, vultures can see four times four at we can. तो कह रहे हैं कि जो है, जो वल्चर्स हैं, ईगल्स हैं, ये बहुत जो है शार्प बोलते हैं जिनको कि शिकारी जो होते हैं, ठीक है, वो बर्ड्स हैं। तो ये क्या करते हैं, ऐस इतनी दूर से चीज़ को पहचान लेते हैं, अपने शिकार को पहचान लेते हैं जिसका हम पता नहीं लगा सकते। तो बोल रहा है फोर टाइम्स, जितना फोर टाइम में वो इतनी तेज़ी से सोचते हैं जितना कि हम नहीं सोच सकते, ठीक है। तो आपको इस लेसन को रीड करना है और अंडरस्टैंड करना है, आगे का हम फिर कंटिन्यू करेंगे लेसन को, ठीक है। Thank you students.